ओम नमः शिवाय। मैं हूँ Astrologer KMSinha और मैं अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। सबसे पहले हम बात करेंगे जो आज जिस तरीके का भूकंप आया है, इसकी प्रेडिक्शन बहुत पहले ही Kundali Expert के इस चैनल पर कर दी गई थी और इसका जो प्रेडिक्शन किया गया था जनवरी फरवरी की पांच भविष्यवाणी थी, जिसका क्लिप मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। और उस भविष्यवाणी में बताया गया था कि एग्जैक्टली जो इंडिया का जो सेंटर है उसके रिस्पेक्ट में नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में बहुत तगड़ा भूकंप आने वाला है और इसमें सबसे ज़्यादा प्रभाव जो होगा वो यूरोप में आएगा। यूरोप के आसपास का जो यूरोप दिया गया था उसमें, और आपकी सुविधा के लिए मैं यहाँ पे क्लिप भी लगा रहा हूँ, आप इस क्लिप को देखिए। और यहाँ पर जो प्रेडिक्शन सत्य होती है असत्य होती है आकर मैं ज़रूर अपने चैनल के माध्यम से बताता हूँ। कहा जाए जो पड़ोसी देश हैं उन पड़ोसी देशों में कई जगह आग लगने की घटनाएं, भूकंप अति तीव्र हो जाना, क्योंकि मैंने दो डेट बताई थी, एक सत्रह तारीख सत्रह जनवरी का डेट पहले बताया था और एक मैंने डेट दिया था तीस तारीख के आसपास का, उनतीस तारीख के आसपास का, और इन्हीं दो डेट में सिक्स पॉइंट थ्री तीव्रता का भूकंप भी आया। एग्जैक्टली आप पुराने वीडियो में जाकर इसको मैच कर लीजिएगा। तो भूकंप आएंगे इन जो सराउंडिंग एरिया में जो भूकंप होंगे छः से ज़्यादा की तीव्रता वाले आएंगे और तगड़ा भूकंप होगा, जबकि भारत में इसका प्रभाव बहुत कम पड़ने वाला है। भारत में इसका बहुत ज़्यादा प्रभाव नहीं रहेगा। इसमें जो भी प्रभाव पड़ेगा नेपाल हो सकता है, पाकिस्तान वाला फील्ड हो सकता है, अफगानिस्तान हो सकता है, ईरान इराक का पार्ट हो सकता है। इंडिया में ऐसा बहुत तगड़ा भूकंप नहीं आएगा, बाकी जगह अभी और चीज़ें होंगी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है, जिस अब हम बात करते हैं, देखिए भूकंप तो वैसे भी डेली आते रहते हैं, लेकिन तीव्रता जिनकी खतरनाक हो, छः की तीव्रता, सात की, ये तो आठ के आसपास आ गया, सेवन पॉइंट एट तीव्रता। और किस तरीके से मकान गिरे हैं, कितने लोगों की जान गई है, अभी तो कैलकुलेशन करना ही, मतलब लोग जो कैलकुलेट कर रहे होंगे उससे कई ज़्यादा लोग की वहाँ पर मौत हो चुकी है। लेकिन फिर भी जो ये प्रलय काल जो शुरू हुआ है यूरोप से, यहीं से प्रारंभ होना था। जब शनि कुंभ में जा रहे हैं, यहीं से प्रारंभ होना था। तो शनि ने तो अपना जो स्टार्टिंग करना था उन्होंने कर दिया, क्योंकि बार-बार मैंने बोला है कि शनि की नीच दृष्टि से बच के रहिए, और मेदिनी के हिसाब से जो शनि की नीच दृष्टि पड़ रही है एग्जैक्टली उसी एरिया में पड़ रही थी। कुछ पोर्शन जो था ऑलरेडी मैंने बताया था, अफगानिस्तान नेपाल वाला जो पोर्शन था वही वाला सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होगा। तो अब पाकिस्तान में भले ही भूकंप ना आया हो, लेकिन फिर भी मैं ये बता देता हूँ, अभी लगातार जो सीरियल ब्लास्ट हुए हैं ये पाकिस्तान में, और जिस तरीके से वहाँ पर क्राइसिस चल रही है अर्थव्यवस्था को लेकर, ये भी एक भूकंप से कम नहीं है। तो पूरा अगर आप देखिएगा तो पूरा का पूरा जो चीज़ें चल रही हैं इंडिया के नॉर्थ वेस्ट में ही सारी निगेटिविटी बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। तो अभी मेरा जो उद्देश्य है इस वीडियो को बनाने का केवल ये है कि आगे क्या होगा, क्योंकि शनि की नीच दृष्टि से अगर अभी भी सावधान नहीं रहेंगे तो परेशान जो होंगे सभी लोगों को इसको उठाना पड़ेगा। इसका प्रभाव भारत में बहुत ज़्यादा नहीं होने वाला है, भारत में इसका प्रभाव बहुत निगेटिव नहीं होगा, लेकिन बाकी जगह पर इसका प्रभाव ज़रूर होगा। कई लोग ये भी बोल रहे थे कि जो मैंने वीडियो लोगों ने शेयर किया और बताया, कमेंट सेक्शन में बेसिकली मैंने देखा, कमेंट सेक्शन में लोग ये पूछ रहे थे कि अब आगे जो ये अडानी का वो चल रहा था स्कैम हिंडनबर्ग का, और कई लोगों ने तो ये मान लिया कि स्कैम हो चुका है, अभी प्रूफ करने के लिए भी वेट नहीं कर रहे हैं, वो मान चुके हैं कि स्कैम हो चुका है। तो स्कैम अगर है, रियली स्कैम है, तो इसका नतीजा जो रहेगा लोकसभा के चुनाव पर क्या होगा, ऑलरेडी वीडियो मैंने पोस्ट कर दिया था। जो आज वीडियो बनाने का जो मेन उद्देश्य है, एक तो ये अर्थक्वेक वाली जो भविष्यवाणी सत्य हुई है इसको अपडेट करना था, और दूसरा कई लोग जो कमेंट सेक्शन में लिख रहे हैं कि 2024 में चुनाव ही नहीं होगा, कुछ ऐसी घटनाएँ घटित हो जाएंगी कि चुनाव नहीं होगा। और बेसिकली देखिए, जो चुनाव वाली कंडीशन है वो तो हो के रहेगी, इसको आप मना नहीं कर सकते हैं। कोई भी आपदा बहुत इस तरीके की आ जाए कि आपातकाल लग जाए और चुनाव ना हो, ऐसा चार्ट में नहीं दिखाई दे रहा है इस समय फ़िलहाल कहा जाए। और कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि 2024 में क्या मोदी जी वापस आएंगे या नहीं आएंगे, तो उस पर भी मैं डंके के चोट पे यहाँ पर बोल रहा हूँ, मोदी जी ही आएंगे चाहे कुछ भी हो जाए। और डिस्क्लेमर दे देता हूँ कि मेरा किसी भी राजनीतिक पार्टी से कोई जुड़ाव नहीं है। ये जो मैं प्रेडिक्शन कर रहा हूँ, ऑनेस्टली प्रेडिक्शन कर रहा हूँ। हालांकि 2023 थोड़ा सा जो स्टार्टिंग आया हुआ है, ये बहुत पहले भी बताया गया था इस चैनल पर कि कुछ परेशानी जो भारतीय जनता पार्टी को उठाना पड़ेगा या उन पर कुछ आरोप प्रत्यारोप लगेंगे, ये सारी चीज़ें भी इस चैनल के माध्यम से बताई गई थी, तो वही घटनाएं हो रही हैं। लेकिन मेन जो परेशानी अभी बची हुई है, पूरे वर्ल्ड के लिए मैं चिंतित हूँ, पूरा जो वर्ल्ड हो रहा है उस पर जो घटनाएं आने वाली, और मेरा जो अपना प्रेडिक्शन है वो ये कहता है कि 2024 में जो सीटें रहेंगी भारतीय जनता पार्टी की थोड़ी सी कम रहेगी। वो 400 प्लस वाली सीट पर मैं एग्री नहीं करता हूँ। चुनाव के दिन जब रिजल्ट आएंगे ज़रूर मैं आपको बताऊंगा रिजल्ट वाले दिन कि जो मैंने बताया एग्जैक्टली उसी के हिसाब से आ रहा है। 400 प्लस वाली सुनामी जो है वो मुझे नहीं दिख रही है, लेकिन फिर भी अकेले अपने दम पर भारतीय जनता पार्टी यहाँ पे सरकार बनाएगी। 2024 में चुनाव होंगे, मैं बता रहा हूँ। कई लोग तो ये भी कह रहे हैं सर चुनाव होंगे नहीं, बहुत सारे एस्ट्रोलॉजर्स बोल रहे हैं। भाई सुनिए सबकी बात, कोई दिक्कत नहीं है, समय बता देता है कि जो प्रेडिक्शन दी गई है वो सत्य है या असत्य है। तो यहाँ पर मैं बता रहा हूँ 2024 में निश्चित रूप से चुनाव होगा, लेकिन 2023 जो है ये एग्री करना पड़ेगा कि बहुत अच्छा समय नहीं है। विशेष रूप से जब समय मई जून जुलाई का समय रहेगा, जब पूरे तरीके से गुरु चांडाल दोष भी बनेगा, उस समय ज़्यादा परेशानियां उठाना पड़ेगा। मैं गारंटी के साथ बता रहा हूँ 2024 में चुनाव होंगे और माननीय मोदी जी अंतिम प्रधानमंत्री नहीं है, ये भी मैं बता दे रहा हूँ। माननीय मोदी जी, देखिए देश में थोड़ी परेशानी है, इस बात को मैं एग्री करता हूँ, थोड़ी परेशानी, चार्ट बहुत अच्छा नहीं है इस समय अगर कहा जाए, और जो आपातकाल है वो बाकी जगह सब गिर जाएंगे। भारत के आसपास के जो पड़ोसी राज्य हैं वो पहले ही गिर चुके हैं, लेकिन भारत की अर्थव्यवस्था ना तो खराब होने वाली है, ना ही माननीय मोदी जी के लिए कोई निगेटिव चीज़ें यहाँ पे देख पा रहा हूँ। हाँ, 2025 में कुछ ऐसी घटनाएं ज़रूर होंगी जो मैं बार बार बताया हूँ कि किसी कारणवश वो योगी जी को कुछ दिनों के लिए वापस आना पड़ेगा, सीएम से पीएम बनकर आना पड़ेगा, ये मैंने प्रेडिक्शन दिया है। वो घटना पर अभी भी मेरा रिसर्च चल रहा है, लेकिन 2024 में चुनाव हो के रहेंगे, ये मैं बता दे रहा हूँ, और ये डंके के चोट पे बता रहा हूँ, चुनाव होंगे और प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी ही तीसरी बार ये शपथ लेंगे। आप भी इसको चेक कर लीजिएगा। तो अभी के लिए इतना ही। मैं हूं Astrologer KM SINHA. बाकी आप अपनी प्रतिक्रियाएं कमेंट बॉक्स में लिखिएगा।